चंद्रियान 2 ने अपने अभ्यान का एहम पार कर लिया है। दोपहर एक बचकर पंद्रा मिनिट पर ओबिटर से लैंडर विक्रम सफलता पूर्वक अलग हो गया है। अब तए कारेकरम के मताबिक लैंडर साथ सितंबर को चंद्रमा की सतह पर लैंड करेगा। जिसके बाद रोवर प्रज्यान चंद्रमा की सतह का अध्यान शिरू करेगा। चंद्रयान टू ने सोमवार दोपहर एक बचकर पंद्रा मिनिट पर अपने सफर का सबसे महत्व पून्चारण पूरा कर लिया है। इस रोगे वैज्यानिकों ने सफलता पूर्वक लैंडर विक्रम को और्बिटर से अलग कर दिया है। लैंडर विक्रम इस वक्त चंद्रमा की 119 किलोमीटर गुना 127 किलोमीटर कक्षा में चक कर लगा रहा है। लैंडर विक्रम 4 सितंबर को चांद के सबसे नजदी की कक्षा में 35 किलोमीटर गुना 97 किलोमीटर होगा। इसके बाद अगले तीन दिनों में चंद्रमा की सतह के और खरीब पहुंचेगा साथ सितंबर को तड़के डेड़ बजे से धाई बजे के बीच चंद्रमा के दक्षिनी धुरुव पर ये सुरक्षित तरीके से धीरे धीरे उतरेगा इसके दो गहंटे बाद लैंडर के अंदर रखा रोवर प्रज्यान बाहर आएगा रोवर छे पहियों वाला रोबोट वाहन है जिसका वजन 27 किलोग्राम है ये सौर उर्जा से चलेगा और 500 मीटर की यात्रा करेगा इस दोरान वो चंद्रमा की मिट्टे में उपस्थित खनेज और उसकी रासायनिक संरचना का अध्याइन करेगा साथी चंद्रमा के दक्षिनी ध्रोव में पानी बर्फ की खोज वातावरन की जांच करेगा साथ ही चंद्रमा की भीतर की भूकम प्य गतिविधियों का अध्याइन करेगा वहीं और्बिटर तैव कक्षा में चक्कर लगा रहा है 22 जुलाइको प्रक्षेपन के बाद से पांच चरण में चंद्रयान 2 ने और्बिटर और लैंडर की ओ उसकी तैव कक्षा में पहुँचाने का काम किया है और्बिटर पहले से ही चंद्रमा की कक्षा में स्थापित हो गया है और्बिटर तैय योजना के अनुसार एक साल तक कक्षा में रहेगा और चंद्रमा के वातावरण के बारे में जानकारी देगा इस अभियान के पूरा होने के बाद भारत उन देशों के समू में शामिल हो जाएगा जिन्होंने चंद्रमा की सतह को छुआ है साल दो हजार आठ में भारत ने और्बिटर मिशन चंद्रयान वन भीजा था यान ने करीब दस महीने चान की परिक्रमा करते हुए प्रयोगों को पूरा किया था